Hi guys once again welcome back on my channel maths with Aarna. आज मैंने class ten height and distance का क्वेश्चन लिया है और आप देख सकते हो स्क्रीन पे क्वेश्चन। तो हम अपना क्वेश्चन रीड करते हैं। Before that if you haven't subscribe my channel please subscribe, like and share if you like my videos. तो आइए अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। From a window h metre high above the ground, ground से एच मीटर की ऊंचाई पे एक विंडो है of a house in a street, the angle of elevation, तो वो यहाँ से एक एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है जो दूसरे हाउस के टॉप को देख रहा है, और एक डिप्रेशन बन रहा है जो उसके फुट को देख रहा है। अपोजिट साइड पे है स्ट्रीट के। Theta and phi, show that the height of opposite house is. तो हम क्या करेंगे, ये मेरे जो है हाँ, मैंने एक वो मान लिया है, ठीक है, ये मेरा पहला हाउस है, फर्स्ट हाउस है ए बी, ठीक है, जिसकी हाइट मुझे एच दे रखी है, ठीक। यहाँ पे एक विंडो है, इस विंडो से गली के, जैसे ये स्ट्रीट हो गई, इस स्ट्रीट के एक कॉर्नर पे घर हो गया, एक कॉर्नर पे घर है हमारा ये सी डी। सी डी की हाइट मैं कैपिटल एच मान लेती हूँ, ये मुझे फाइंड आउट करनी है। इससे हम क्या कर रहे हैं, देखो इस पे एक हम ऑब्जर्वर के लिए एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये क्या कर रहा है, एक तो एंगल ऑफ एलिवेशन बना रहा है, यानी कि इसके टॉप को देख रहा है। जब इसके टॉप को देख रहा है तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन वो बना रहा है दैट इज थीटा, ठीक। फिर वो क्या कर रहा है, इसके बेस को देख रहा है। जब वो इसके फुट को देख रहा है तो जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना रहा है वो बना रहा है फाई। इट मीन्स ये फाई है तो ऑल्टरनेट से ये वाला आपका क्या बैठेगा, फाई, ठीक। हम फिगर ड्रॉ कर लेते हैं अपनी और हम इसको सॉल्व कर लेंगे। दो ट्राइंगल दिख रहे हैं मुझे लगते हुए, ए सी बी और ए ई डी, इन दोनों में लगाएंगे, ठीक है। हमें कैपिटल एच चाहिए और एच भी, स्मॉल एच भी चाहिए, यानी कि ये हमें बी सी को कुछ मान लो, लेट मैं एक्स मान लूँ स्ट्रीट की जो लेंथ है वो, तो हम एक्स को रिमूव करके निकाल लेंगे। तो अब हम अपनी फिगर पे ड्रॉ कर लेते हैं। ये एक्स है तो ये वाला भी क्या होगा मेरा, एक्स होगा यहाँ तक, ठीक है। ये एच एक तो नीचे वाला रेक्टेंगल फॉर्म्ड होता है ना, तो ये भी एच होगा। जब ये भी एच है तो ये वाला कितना होगा, कैपिटल एच में से स्मॉल एच माइनस कर दो, डी ई मेरा इतना होगा। अब मुझे एच निकालना है तो देखो टेन थीटा लगाएंगे, कॉट फाई लगाएंगे, सीधा सीधा टेन थीटा लगाओ, कॉट फाई लगाओ, जो हमें प्रूव करना होता है वही एंगल हम लगा लेते हैं। टेन थीटा लगाएंगे, कॉट फाई। तो पहले हम लेंगे in triangle A B C, ठीक है, कौन सा ट्राइंगल लेंगे, in triangle A B C, ठीक है। लिख लेना, let small h be the height of first house and capital H be the height of second house. लिख देती हूँ चाहे मैं, let small h and capital H be the Heights of houses respectively, ठीक है। अब लेते हैं हम triangle A B C. A B C में फाई आ रहा है, फाई किसमें चाहिए, कॉट में चाहिए, तो कॉट फाई ले लेंगे, ठीक है। कॉट फाई क्या होगा, टेन होता है परपेंडिकुलर बाय बेस, तो कॉट क्या होगा, base by perpendicular, base is B C और परपेंडिकुलर थीटा के सामने वाला A B, B cot phi is equal to B C मैंने एक्स मान ली स्ट्रीट की लेंथ, ए बी है स्मॉल एच, तो मेरा एक्स क्या आ गया, एच कॉट फाई, इसे मैंने माना फर्स्ट, ठीक। फिर मैं लगाऊँगी थीटा चाहिए मुझे टेन थीटा, फिर मैं लगाऊँगी ए डी ई में, तो हम बात करेंगे in triangle A D E theta के साथ चाहिए मुझे टेन, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर बाय बेस, तो देखो परपेंडिकुलर होगा डी ई और बेस होगा A E, D E by A E, ठीक है। Tan theta is equal to, आप फिगर में देखोगे तो जो हमारा डी ई है वो है capital H minus small H और जो मेरा ए ई है वो है एक्स, ठीक है। तो यहाँ से x is equals to x tan theta आएगा आपका ये, ठीक। एक्स की वैल्यू हमने क्या निकाली, एच कॉट फाई निकाली, वो मैंने यहाँ पुट कर दी, is equal to H minus H, ठीक है। मैंने फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से एक्स की वैल्यू पुट कर दी एच कॉट फाई। अब देखो ये एच माइनस का है, इधर जाएगा तो देखो इसको इसी फॉर्म में लिख लो जिसमें हमें प्रूफ करना है, आगे पीछे लिख लो कोई फर्क नहीं पड़ता। Plus H is equal to capital H, H क्या ले लो कॉमन, तो जब आप एच कॉमन लोगे तो यहाँ पे वन बचेगा और यहाँ पे क्या बचेगा टेन थीटा कॉट फाई, और यही आपको क्या करना था proof. The height of second house is H bracket में one plus tan theta cot phi. Hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया हो। बहुत इजी है। हाइट एंड डिस्टेंस में तो सिर्फ फिगर अगर आपकी ठीक है तो बस टेन कोट यही लगाने होते हैं और आपका जो आंसर रिक्वायर्ड होता है वो इजीली आ जाता है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.